रुकरते हैं बिस्तार से कतिविधी क्योर बोरंच पुलिस ने नाकवंदी के दौरान फार्मेसी और आईटी आई प्रशिक्षों से 103 ग्राम चिटा ब्रामत किया है पुलिस ने NDPS Act के तहत मामला दर्श कर गिरफतार कर लिया है दोनों आरोपी बोरंच पुलिस ने नाकवंदी के दौरान फार्मेसी और आईटी आई प्रशिक्षों से 103 ग्राम चिटा ब्रामत किया पुलिस ने NDPS Act में मामला दर्श के दोनों यूपकों को गिरफतार कर लिया है दोनों आरोपी जिला ब्लासपुर के तहट गुमार में के रहने वाले हैं आरोपियों की पहचान 21 वर्शी आदित्या बसिस्ट और 26 वर्शी राहुल शर्मा गुमार में जिला ब्लासपुर के रूप में हुई है राहुल ने मंडी जिले के एक महा बिदेले से फार्मेसी की पढ़ाई की है जबकि आदित्या आईट्या इसे प्रशिक्षन हासिल कर रहा है पुलिस ने बौरंच के बडेहर में नाका लगाया हुआ था तब है हमिरपूर के डिर्मेटिकर की तरफ से एक मारूती कर आई पुलिस ने कार को तालाशी के लिए रोका तो पुलिस को देखे तो पुलिस को देखकर दोनों युबग घवरा गई अलाशी के दौरान दोनों युपकों से 103.36 ग्राम चिटा ब्रामत किया गया पुलिस ने NDPS एक्ट के तैथ मामला दर्श करने के बाद हमीरपर कोट में पेश किया जाएगा जहां से दोनों को 14 मार्च तक पुलिस रिमान पर भेज दिया गया है इसे पहले बोरिज पुलिस ने बीते मा चिटे के दो केस बांक का एक और 49 किलोगराम डोडे अफिम का एक मामला पकड़ कर NDPS में मामले दर्श किये थे